है कि यहां पर यहां पर है फिल्ले वगरामी प्डी यू रिस ठीक थो यह हमारे पास हो गया पिलर य align कि इस इसके डाइगुनल से वह आम्पड शटब करते हैं यह डाइगुनल हो गया ञेल यह घुण ठीक है अब देगो यह P Q R and S यह point M P intersect करता है diagonal ठीक है यह diagonal point M P intersect करेंगे यह P M S ठीक है P M S यह angle हमें given है 54 degree 54 given है ठीक है Q S R Q S R यह हमें given है 25 degree S Q R S Q R यह angle given है 30 degree ठीक है अब देखो S Q R हमें 30 degree given है अब देखो यहां से हम देखें तो हमें find out क्या करना है R P S यानि कि R P S एक तो यह angle find out करना है P R S P R S एक यह angle find out करना है and P S R एक यह angle find out करना है ठीक है यदि हमार पास कहीं भी Z बन रहा है तो उसके यह angles और यह angles same होते है ठीक है अब यदि हम देहां से देखें यह आपे ठीक है तो और अपच यह धी को टू लाइन इंटरसेक्ट करी है तो यह angle same होते है यह और angle भी सेम होते है ठीक है तो यहाँ पर टू diagonal intersect करेंगे यह यह angle 54 है तो यह angle भी कितना होगा 54 थीक है तो M Q R एक triangle बन ठीक है तो ट्रेंगल के तीनों एंगल का संब कितना होता है 180 तो 180-54-30 तो ये एंगल कितना जाएगा 96 डिग्री ठीक है ये 96 आ गया ठीक है ये 96 आगया अब यदि हम ध्यान से देखें तो यहां पर एक जेड बन रहा है देखो ये इस तरह से देखो आर एस क्यू पी ये एंगल तो ये एंगल भी कितना होगा 25 ठीक है अब दिखो ये 25 होगा तो यहां से देखें तो यह 20 अनुल हों रहा है जेड टाइप इंबłos ना हूँ आर पी ऐस ठीक है ये ये थी 96 हैं तो ये भी दॉना होगा 96 होगाों ठीक है है lange आप देखो ये 66 होगा और अहाल पास six over ticket अब देखो यह 96 होगा और अब हमार पास यह ट्राइंगल बन गया पी एस एम ठीक है इसके थ्री एंगल कसम वानेटी होता है तो यह एंगल कितना हो जाएगा यह अपने पास 30 डिग्री ठीक है वेसी भी एक जेट मन रहा था यह देखो पी एस क्यू आर यह एक जेट मन रहा था तो यह थर्टी होगा ठीक है अब हमें एंगल से यह यह टोटल एस तो 25 प्लस 30 कितना हो जाएगा 55 यह एंगल ऐसा जाएगा ठीक है इजी है